वेब प्रोग्रामिंग में एक बहुत ही टिपिकल यूज़ केस होता है कि आप लोग को डॉम के अंदर कुछ एलिमेंट्स को इंसर्ट करना पड़ता है। एट the same time कभी-कभी आप लोगों को अलग-अलग तरीके से इंसर्ट करना होगा, क्योंकि कुछ तरीके इजी पड़ेंगे आप लोगों को से स्पेसिफिक टाइप ऑफ टास्क ये करने के लिए, और कुछ चीज़ें आप लोगों को इजी पड़ेंगी जब आप दूसरे तरीकों से करोगे। इसलिए सारे तरीके इंसर्शन के आना हम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और देखते हैं कि JavaScript को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है when it comes to insertion of a node inside your DOM. Let's get started.
चलो भाई।
So guys, अब हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि किस तरह से हम लोग इंसर्ट कर सकते हैं अपनी HTML के अंदर कुछ और एलिमेंट्स, कुछ और टैग्स। तो उसी की बात करने वाला हूँ मैं इस वीडियो में आप लोगों से। सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी Repl में आऊँगा और इस Repl के अंदर कुछ HTML डालूंगा। मान लो मैंने यहाँ पर लिखा और मैंने लिखा div class is equal to container, और इसके अंदर मान लो मैंने, अ, क्लोजिंग टैग लगा दिया, और इसके बाद मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कुछ इस तरह से div I D is equal to first, और यहाँ पर I am a first element, ठीक है, और यहाँ पर मैं डिव को क्लोज कर दूंगा, ठीक है।
ठीक कहा है, ठीक कहा है, ठीक है।
अब मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि इसका प्रीव्यू किस तरह से दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। तो इसका प्रीव्यू को देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे और ये नई टैब में खुलेगा, और स्क्रिप्ट डॉट जे एस को यहाँ पर मैं खोलकर आप लोगों को दिखाऊंगा, और इसके बाद दिखाऊंगा कि मैं इसके अंदर एलिमेंट को कैसे इंसर्ट कर सकता हूँ। एक क्लासिकल तरीका एलिमेंट को इंसर्ट करने का मेरे पास ये है कि मैं यहाँ पर लिखूँ document dot get element by tag name, ठीक है, और मैं कहूँ कि यार मुझे पहला सेक्शन दे दो, ठीक है, मैं कहूँ कुछ इस तरह से, ठीक है, और मैं एक छोटा सा चेंज करूँगा इसमें। और, और अगर आप लोग को यार ये लग रहा है कि, आ, ये कोड कैसे जनरेट हो गया, कहाँ से आया ये कोड, तो जस्ट आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये Replit का एक फीचर है। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर let a is equal to, Replit में अभी ए आई मोड आ गया है जिसकी वजह से ये मुझे सारे सजेशंस दे रहा है, which is great यार, ठीक है।
अच्छा।
तो A dot H T M L is equal to A dot inner H T M L plus this, मैं कुछ इस तरह का काम कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं इसको रिलोड करूँगा तो आप लोग देखना क्या होगा। मैंने यहाँ पर लिखा I am a first element, section zero, यहाँ पर क्या गड़बड़ करी भाई मैंने, A dot inner H T M L is equal to A dot inner H T M L plus hello world. तो यहाँ पर हेलो वर्ल्ड आया क्यों नहीं, अरे आया क्यों नहीं भाई यहाँ पर हेलो वर्ल्ड, ये क्या चल रहा है, कोई नगर पालिका को बुलाओ यार,
पहले नगर पालिका को बुला।
ये क्या चल रहा है, कह रहा है can not read property of undefined. तो ओके, तो यहाँ पर सेक्शन है ही नहीं, मुझे डिव लेना चाहिए था यार, सेक्शन कहाँ से आ गया यार, डिव, डिव, डिव है, डिव है, सेक्शन नहीं है, डिव टैग है और यहाँ पर देखो हेलो वर्ल्ड मैंने इंसर्ट कर दिया, ठीक है, नो सरप्राइजेस व्हाटसोएवर। अब हम क्या करेंगे, देखेंगे कुछ इंसर्शन के मेथड्स जो कि हम लोग यूज़ कर सकते हैं अपनी कन्वीनियंस के लिए, ठीक है। तो सबसे पहला मेथड जिसकी बात हम करेंगे आ, वो है append, prepend, before. But notes में देख लेते हैं मैंने क्या लिखा हुआ है इससे पहले। We looked at some ways to insert elements in the DOM, here is another way, ठीक है। ये तरीका तो देखो यार हमने देखा, ये, ये बहुत इंट्यूटिव तरीका है कि भाई इनर एच टी एम एल करके और जो है इंसर्शन कर लो, ठीक है। जो पुरानी इनर एच टी एम एल है उसमें ये ऐड कर दो, वो ऐड हो जाएगी डॉम में, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आप यही काम कर सकते हो एक एलिमेंट को क्रिएट करके। तो मैं कुछ ऐसा कह सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ यार div is equal to document dot create element div, document dot create element div. ये करने से क्या होगा, एक डिव क्रिएट हो जाएगा। मान लो मैं इसके अंदर हेलो वर्ल्ड डालना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं लिख सकता हूँ div dot inner H T M L और हेलो वर्ल्ड, ठीक है। ये ए आई मोड है, आप लोग टाइप कर लेना और ये मत सोचना कि क्यों नहीं काम कर रहा है, टाइप कर लेना यार, ठीक है। यहाँ पर हमारा टाइम बच रहा है, मैं टाइप ना ही करूँ तो अच्छा है क्योंकि टाइम बचेगा। तो आप यहाँ पर देखो, इसके बाद मैं क्या करूँगा, ए के अंदर एक चाइल्ड अपेंड कर दूंगा, A dot append child div, ठीक है। तो मैं document dot body dot append भी कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो अपेंड चाइल्ड मेथड का भी इस्तेमाल कर सकता हूँ और एक चाइल्ड अपेंड हो जाएगा। बट दिस इज़ ग्रेट यार, Replit ए आई मोड काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि आ, इसको मैंने रिलोड किया और यहाँ पर वही काम हो गया क्योंकि मैंने इनर एच टी एम एल के थ्रू किया था। अब एक चीज़ सोचना आप लोग, इनर एच टी एम एल अगर हम करेंगे तो हमें एज अ स्ट्रिंग पूरी एच टी एम एल सप्लाई करनी पड़ेगी, बट अगर हम ये काम करेंगे तो हम फॉर लूप्स को जो है यूज़ में ले सकते हैं। मैं बताता हूँ कि मेरे कहने का क्या मतलब है। मान लो किसी ने आपसे ये कह दिया कि भाई एक काम करो कि दस एलिमेंट्स जो है इंसर्ट करो और सबके अंदर hello world one, hello world two, hello world three इस तरह से डालो, ठीक है। तब क्या आप फॉर लूप से पहले स्ट्रिंग बनाओगे, फिर dot inner H T M L is equal to वो स्ट्रिंग करोगे? ये इतना कन्वीनियंट नहीं है। आप प्योर JavaScript में रहते हुए ये काम कर सकते हो डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट को इस्तेमाल करते हुए। और ये चीज़ आपको एक्सपीरियंस से मालूम चलेगी कौन सी चीज़ कब कन्वीनियंट है। मुझे छोटी मोटी H T M L insert करनी होती है, मैं इनर एच टी एम एल का इस्तेमाल कर लेता हूँ, लेकिन मुझे अगर एक्चुअल में बहुत सारे एलिमेंट स्ट्रैटेजिकली प्लेस करने हैं तब मैं डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट का यूज़ करता हूँ, ठीक है। I hope आप लोग समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। Document dot body dot append करूँगा तो बॉडी में अपेंड हो जाएगा, वरना ये डायरेक्टली इस तरह से आ, हम ए डॉट अपेंड चाइल्ड भी कर सकते हैं, किसी भी एलिमेंट का एक चाइल्ड ऐड कर सकते हैं, ठीक है, बढ़िया। Here are some more insertion methods. अब अगर मैं अपेंड करता हूँ तो एंड ऑफ नोड पे आएगा, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ आप लोगों की कन्वीनियंस के लिए, आ, एक मिनट, मैं यहाँ पर लिखूंगा I am start of this container और इसके बाद मैं यहाँ पर लिख दूंगा I am end of this container, ठीक है। I am first element, I am the first element, और यहाँ पर I am end of this container, I am end of this container inner, ठीक है, और ये इनर कर दूंगा, ठीक है, मतलब कंटेनर के अंदर है ये बट स्टार्ट है, ठीक है। I hope you got the point. अगर मैं यहाँ पर ए डॉट अपेंड ना करते हुए, अब मान लो मैं इसको ए डॉट अपेंड करूँ, ठीक है, इस तरह से, तब क्या होगा, तब ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। अब ये मैंने अभी चेंज किया है। अगर मैं अपेंड ना करते हुए मान लो ये वाला मेथड यूज़ करूँ प्रीपेंड, ठीक है, तो ये क्या करेगा आप लोग देखना, और मैं इसको कमेंट आउट कर दूंगा, तब आप लोग देखो जैसे ही मैं इसको प्रीपेंड करूंगा तो ये कहाँ पर आएगा, स्टार्ट ऑफ कंटेनर से पहले। अब मैं एक चीज़ और करता हूँ आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए, मैं ना यहाँ पर कंटेनर के बाहर और मैं यहाँ पर आउटर लिख देता हूँ, हाँ ठीक है। अभी मैं इसको रिलोड करूँगा तो आप लोग देखो कि ये आउटर और इनर के बीच में आया। प्रीपेंड करने से क्या होगा, आप लोग इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट करके भी देख सकते हो। मैं रहा तो कंटेनर के अंदर ही, लेकिन ये डिव कंटेनर के अंदर ही रहेगा, लेकिन क्या होगा, प्रीपेंड हो जाएगा, ठीक है। कंटेनर के अंदर सबसे पहले पहला जो चाइल्ड होगा वो बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखो नोट डॉट बिफोर अगर मैं करूँगा तो इस नोट से पहले जो है यहाँ पर ये डाल देगा इसको, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ ए डॉट बिफोर और मैं जैसे ही करूँगा तो आप लोग देखना क्या होगा, कहाँ पर डालेगा ये इसको, इसने एक्चुअल में डाला तो इसको यहीं पर है जहाँ पर ये था, लेकिन कंटेनर से बाहर कर दिया, पहले कंटेनर के अंदर था, ठीक है। फिर इसके बाद node dot after, node dot after भी काफ़ी सिमिलर है, ठीक है। आप नोड डॉट आफ्टर करोगे अगर तो ये कहाँ पर डालेगा इसको, डेफिनेटली कंटेनर के बाद डाल देगा, कंटेनर से बाहर, ठीक है। देखो कंटेनर से बाहर डाल रहा है, कंटेनर के बाद डाल रहा है। और एक चीज़ और आप लोग देखो कि यहाँ पर एंड ऑफ कंटेनर जो था इनर, उसके बाहर डाल रहा है, यानी कि एंड ऑफ कंटेनर आउटर से पहले, ठीक है। आप ये चीज़ देखोगे तो आप समझ जाओगे, ये चीज़ देखोगे कौन सी चीज़ कहाँ पर है, तो आप यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से रिलेट कर पाओगे, इसीलिए मैंने लगाए हुए हैं इनर आउटर मार्क किए हुए हैं, ठीक है, बढ़िया। अब इसके बाद आप रिप्लेस विद का इस्तेमाल कर सकते हो, आप इस नोड को रिप्लेस कर सकते हो किसी और नोड से, ठीक है, वो भी मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ कि इसको कमेंट आउट करके मैं कह सकता हूँ कि यार ए डॉट रिप्लेस विद, ठीक है, और मैं क्या करूँगा इसको किससे रिप्लेस कर दूंगा, मैं डिव से रिप्लेस कर दूंगा पूरे ए को। मुझे पता है कि ये काफ़ी बड़ा सर्कस हो जाएगा, बट मैंने कर दिया है। तो अब क्या होगा, अब ये जो कंटेनर था उसकी जगह पर डिव आ गया है, ठीक है। आप देख रहे हो वो कंटेनर ही उड़ा दिया मैंने, ठीक है। तो इस तरह के काम किए जा सकते हैं। मैं ये सारी जो लाइंस ऑफ कोड्स हैं उनको कमेंट आउट कर रहा हूँ और आप लोग इनको अनकमेंट करके प्रैक्टिसिंग कर सकते हो, ठीक है। इस Repl को फॉक करना और Replit यूज़ करने का फ़ायदा सबसे बड़ा ये है कि आप लोग फॉक कर सकते हो, डायरेक्टली प्ले अराउंड कर सकते हो। अगर मैं आप लोग को गिटहब पे या फिर साइट पे कोड दूंगा तो आपको अपना एनवायरनमेंट पहले सेटअप करना पड़ेगा, फिर उसके बाद, तो इसीलिए मैं जो है Replit का इस्तेमाल यहाँ पर कर रहा हूँ। तो काफ़ी फ़ायदा हो रहा है हमको Replit यूज़ करके, ठीक है। सो आई होप कि मज़ा आ रहा है आप लोगों को यार, और मुझे नीचे कमेंट में बताओ यार कि मज़ा आपको आ रहा है, समझ में सारी चीज़ें आ रही हैं क्या, आपको प्रोजेक्ट किस तरह के इस कोर्स के अंदर चाहिए आगे, क्योंकि प्रोजेक्ट्स की बात करूँ तो मैं अभी भी प्लान कर रहा हूँ, ठीक है, अभी भी प्लान कर रहा हूँ मैं, और अब मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है मुझे बताओ कि किस तरह के कोर्सेज में आप इंटरेस्टेड रहोगे। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतने गाइस। इस Playlist को एक्सेस करना, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करना, यहाँ क्लिक करके सेव करना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.